काले घने लंबे बाल किसे पसंद नहीं होते हैं, लेकिन हम लड़कियों को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं होते अगर ये हमारे यहाँ स्कैल्प से हट करके फेस के ऊपर आ जाते हैं। फेशियल हेयर प्रॉब्लम के बारे में हम बात करेंगे। मैं आपको ऐसा तरीका बताऊंगी कि आपके facial hair permanently and naturally गायब हो जाएंगे। आप देख रहे हो Be Natural, मैं हूं rekha. बात करते हैं फेशियल हेयर को कैसे रिमूव करें। इससे पहले कि मैं आपको फेशियल हेयर रिमूव करने की परमानेंट नेचुरल रेमेडी बताऊं, मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूं कि इंटरनेट पे बहुत सारे ऐसे रेमेडीज आपको दिखाई जाती हैं जो दावा करते हैं कि परमानेंटली आपके फेशियल हेयर रिमूव हो जाएंगे सिर्फ एक बार के एप्लीकेशन से ही। ये ना सिर्फ कहने सुनने की बात ही होती है। भला आज तक ऐसा कभी हुआ है कि परमानेंटली आपके हेयर रिमूव हो जाए सिर्फ एक बार के एप्लीकेशन में? हर रेमेडी को, चाहे वो होम रेमेडी हो या साइंटिफिक तरीका हो कोई, उसको काम करने में वक्त लगता है, रेगुलरली आपको करना होता है, तभी जाकर के परमानेंट आपको सोल्यूशन मिल पाता है। और इससे पहले कि मैं आपको बताऊं क्या लगाना चाहिए, आप जान लीजिए कि क्या नहीं लगाना चाहिए। फेस के ऊपर कोलगेट, बेकिंग सोडा या कोई भी होम रेमेडी ऐसे जिसके अंदर के जो इंग्रेडिएंट है वो आपको सस्पिशियस लगते हैं कि आपने देखा सुना नहीं है, पता नहीं कैसे स्किन पर रिएक्ट करेगा, वो मत लगाओ। स्किन पे कुछ भी लगाने से पहले एक बार कान के पीछे यहाँ पैच टेस्ट जरूर कर लो ताकि कोई नुकसान ना दे, चाहे वो मेरी रेमेडी हो या किसी और की। अब बात करते हैं फेशियल हेयर कहाँ कहाँ पे होते हैं। अपर लिप्स, पीच फस, फॉरहेड पे या फिर चिन के पास बहुत ज्यादा फेशियल हेयर हो जाते हैं कुछ लड़कियों को। डिपेंड करता है आपके हार्मोनल इंबैलेंस की वजह से, एज की वजह से, PCOS की वजह से, या कोई भी लंबी बीमारी आपको चल रही है जिसकी वजह से आपके हार्मोन इंबैलेंस हो जाते हैं और हेयर ग्रोथ की प्रॉब्लम हो जाती है। बालों पे कम और फेस पे ज्यादा होने लग जाते हैं। तो ये तो कुछ रीजंस हैं। अब मैं आपको इसका टेम्परेरी सोल्यूशन बता देती हूँ। फेशियल हेयर रिमूव करने की बात आए तो सबसे पहला उपाय होता है कि Threading करा लो। अपर लिप्स पे Threading आप करा के फेशियल हेयर रिमूव कर सकते हो, लेकिन उसमें थोड़ा पेन होने के चांसेस हो सकते हैं और आपको बार बार पार्लर जाना पड़ सकता है। दूसरा तरीका होता है आप हनी वैक्स करा सकते हो। जैसे आप अपने बॉडी पे वैक्स कराते हो वैसा आप अपने फेस के ऊपर भी वैक्स करा सकते हो। एक होता है हनी वैक्स, एक होता है बीन वैक्स। बीन वैक्स कहते हैं कि उसमें दर्द थोड़ा कम होता है और वो सॉलिड फॉर्म में होता है, और जब आप उसको हीटर में रखते हो तो धीरे धीरे वो मेल्ट हो जाता है और उसके बाद जब आप उसको अपने फेस पे लगाते हो तो वो आपके बालों को जड़ से निकाल देता है और आपके स्किन को एकदम सॉफ्ट स्मूथ बना देता है। बहुत अच्छा तरीका होता है फेशियल हेयर रिमूव करने के लिए, लेकिन अगेन इसके लिए भी आपको पार्लर जाना पड़ सकता है या खुद से करोगे तो थोड़ी मेहनत ज्यादा लग सकती है। तो अब मैं आपको बताती हूँ सबसे आसान घरेलू उपाय फेशियल हेयर को रिमूव करने का। दो चीजें हैं। पहला, फेस शेविंग। तो अगर आपके चेहरे पे बहुत ज्यादा बाल हैं, कम बाल हैं तब आप मत करो, तब जाने दो यार, love your body the way it is. लेकिन अगर बहुत ज्यादा बाल हैं और आप एम्बेरस फील करते हो तो आप फेस शेविंग कर सकते हो। तो फेस शेविंग करने के लिए कुछ इस तरीके का टूल आता है, ये आपको अमेज़न पे मिल जाएगा। लोग कहते हैं कि रेजर यूज करने के बाद आपके बाल मोटे आते हैं, अगर मैं साइंटिफिकली बात करूं तो आपके बाल मोटे नहीं आते हैं, जो आपके बाल होते हैं सेम वैसे ही आते हैं। लेकिन अगर मैं प्रैक्टिकली बात करूं, अगर आप टच करोगे तो हाँ, आपको थोड़ा थोड़ा फील होता है कि बाल मोटे लग रहे हैं, जो कि साइंटिफिकली नहीं है। हफ्ते में कम से कम 2 बार अगर आप फेस शेविंग करोगे तो आपको मोटे बालों की प्रॉब्लम नहीं रहेगी, क्योंकि बाल आते ही आप उसको शेव कर दे रहे हो। तो हाँ, थोड़ा टाइम लग सकता है, पर घर पे आप खुद से कर सकते हो। सेफ्टी का जरा ध्यान रखना और आराम से करना अगर आप शुरुआती दौर पे इसको कर रहे हो तो। एक बार प्रैक्टिस हो जाती है तो मजे से आप कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन फेस शेविंग बहुत अच्छा तरीका है आपके फेशियल हेयर को रिमूव करने का। अगर आपको पार्लर भी नहीं जाना, फेस शेविंग भी नहीं करनी है, शेविंग में डर लगता है कि क्योंकि कट लगने के चांसेस उसमें हो सकते हैं अगर आप केयरफुली इसको यूज ना करो तो। और अगर आप टीनेजर हो, फेस से बहुत ज्यादा बाल आते हैं, तो आप क्या कर सकते हो, आप यूज कर सकते हो फेस ट्रिमर। टच ब्यूटी का आता है, अमेज़न पे आपको इजीली मिल जाएगा। तो ये कुछ इस तरीके का दिखता है, इसके अंदर बैटरी डालते हैं और इससे आप अपने बालों को ट्रिम कर सकते हो। अब बात करते हैं कि इसको परमानेंटली और नेचुरली कैसे जड़ से हमेशा के लिए खत्म की जाए। ये रेमेडी 100% इफेक्टिव है, लेकिन ये बहुत ज्यादा टाइम लेती है। रेगुलरली आपको 2 से 3 महीने करना होगा इसको, तभी जाकर के आपके बाल परमानेंटली और नेचुरली हट जाएंगे फेस से या आपके बॉडी के किसी भी पार्ट पे आप लगाते हो तो। तो सबसे पहले आप अपने फेस के बालों को रिमूव कर लीजिए Threading, ट्रिमिंग, शेविंग किसी भी मेथड से। उसके बाद ये होम रेमेडी ट्राई करनी है, क्योंकि जो है होम रेमेडी मैं आपको बताने वाली हूँ ये आपके के जो बालों की जड़ है ना, फॉलिकल है ना, मेन उस जड़ को ही डिस्ट्रॉय कर देती है, ताकि नए बालों की ग्रोथ ही ना हो पाए वहां पे। धीरे हफ्ते में अगर आप कम से कम 2 से 3 बार इस रेमेडी को करोगे तो वो 2 से 3 महीने के अंदर डिस्ट्रॉय कर देगा आपके जड़ों को। तो क्या रेमेडी है, ये रही। इस रेमेडी को करने के लिए मेन 2 इंग्रेडिएंट हैं, इन दोनों में से कोई सा भी एक आप ले लीजिए, या तो गेहूं का आटा जिसकी रोटियां बनती है, या फिर कॉर्न स्टार्च। मैं यहाँ पे कॉर्न स्टार्च ले रही हूँ, आप दोनों में से कोई सा भी ले लीजिए। आपको 1 चम्मच मुलेठी पाउडर डालना है। लिक्विड राइस। लिक्विड राइस क्या करता है कि आपके फेस पे जितने भी बालों की जड़ें हैं ना, उसको धीरे धीरे डिस्ट्रॉय करता है और बहुत ही अच्छे से बालों की ग्रोथ को डैमेज कर देता है। और जरा सा आप रोज वाटर या फिल्टर्ड वाटर ले लीजिए, उसको अच्छे से पेस्ट बना लीजिए और उसके बाद आप अपने अपर लिप्स के ऊपर या जहां जहां आपकी फेशियल हेयर है वहां इसको लगा दीजिए। 15-20 मिनट इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए। उसके बाद आप इसको कुछ इस तरीके से रिमूव कर दीजिए। इसको रिमूव करने के बाद नॉर्मल वाटर से आप अपना फेस वॉश कर लीजिए। उसके बाद आप कोई सा भी सीरम, क्रीम वगैरह चाहो फेस पे लगाना तो लगा सकते हो। एकमात्र यही एक नेचुरल DIY है जो परमानेंटली आपके फेशियल हेयर की ग्रोथ को खत्म कर देता है। लेकिन ये बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग है और इतना टाइम निकाल पाना मेरे लिए भी मुश्किल होता है। तो अगर आपके बहुत ज्यादा फेशियल हेयर है तो आप ये वाली मेथड जरूर ट्राई कीजिए। और मार्केट में ऐसी बहुत सारी क्रीम्स भी आती हैं जो दावा करती हैं कि अगर आप इसको लगाओगे तो आपके जो हेयर ग्रोथ है ना उसको ये डैमेज कर देगा और आपके फेस बॉडी पे कोई बाल नहीं आएगा। लेकिन यहाँ भी दो प्रॉब्लम है कि आपको उसको रेगुलर लगाना होता है और थोड़ा सा एक्सपेंसिव भी ये हो जाता है।
मेरे पास भी ये क्रीम आई थी, मैंने भी इसको यूज़ किया था, अच्छे रिजल्ट मिले थे, लेकिन मैं इसको रेगुलर यूज़ कर ही नहीं पाई अपने बिजी स्केड्यूल की वजह से, तो वो मुझे आइडिया ड्रॉप करना पड़ा। लेकिन अगर आप रेगुलरली यूज़ कर सकते हो ऐसी कोई मेडिसिन दवाई, तो अब definitely you can go for that. बाकी आप बताइए कि जितने भी मैंने मेथड्स आप लोगों के साथ शेयर किए हैं फेशियल हेयर रिमूव करने के लिए, आप कौन सा मेथड ट्राई करते हो अपने फेशियल हेयर से छुटकारा पाने के लिए। Last but not the least, आपका चेहरा कैसा भी हो, आपके फेस में बाल कितने भी हो, आप मोटे हो, पतले हो, खूबसूरत हो, you have to be self confident. आपको खुद पे भरोसा करना चाहिए और कॉन्फिडेंट होना चाहिए। जिस भी लुक में भगवान ने आपको दिया है, आप अपने अंदर की खूबी देखो और जो आपने खूबी है उसको तराशो, निखारो, इनहांस करो and be confident in your life if you want to achieve success. Otherwise ये सारी चीजें सिर्फ कहने की बातें होती हैं। खूबसूरती देखने वाले की आंखों में होती है, चेहरे चमड़ी का या आपके फिगर से कोई भी लेना देना नहीं होता है। ये था आज का एपिसोड। अगर आपको पसंद आ गया हो तो don't forget to like, subscribe and share. मैं आपसे फिर मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय।